कुछ नए, challenging, difficult, interesting MCQs जो किसी भी competitive exam में आपके काम आएंगे वो आपके लिए लेके आ रहा हूँ अगर आप preparation कर रहे हो तो अपनी thinking को, knowledge को test कर सकते हो, नई stimulation, motivation ले सकते हो क्योंकि ऐसी वीडियो लेके आ रहा हूँ, in-depth study करके, हिंदी ये पंजाबी में है, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी चलो आएए देखते हैं कि आप question का जवाब दे पाते हो, first question है In his classical conditioning experiment, Pavlov use which of the following stimulus कौन सा use किया? Electric shock, first, second है sound of bell, third है sight of light, fourth है acid solution, fifth है meat powder Hindi में है, अपने शास्त्री अनवंधन प्रयोग में, Pavlov निमल लिखत में उसे किस उदीपन का प्रयोग करते हैं विद्यूत का जटका, घंटे की दुहनी, प्रकाश की दृष्टी, अमल, विलायन, मास का चूरा पंजाबी विच है अपने classical conditioning प्रयोग विच पावलोव हेट लिखे है, विचो किस उत्तेजक जाँ, उत्दीपन दिवर्तों कर देहन कीती हैं बिजली दा चटका, दूजा है केंटे दी वाज, तीसरी है रोशनी दी नजर, ते नजर, चौथा है एसिड रसायन, पंजवा है मीट पडर combination तो अडेकोल ने तुसी चूज करना है, इना दे विचो केड़ा तनो लगदा है के पावलोव ने अपनी classical conditioning विच stimulus वज़ों यूज किता गया है, A विच है, 2nd, 3rd, 4th, 5th, B विच है, 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, C विच है, 1st, 2nd, 5th, और D विच है, 2nd, 3rd, 5th अगर आप अच्छी तैयारी कर चुके हैं, तो हर हालत में आप इसका उत्तर दोगे, अगर तैयारी की भी है, तो किसी knowledge को correct करना है, जा additional नए आने वाले question की तरफ जाना है, तो आपको इसका उत्तर देना होगा, comment box में आपको लिखना होगा, A, B, C, D, कौन सा आप चूज क of Pablo's classical conditioning पर video आएगा, उसमें clarity होगी, principles of classical conditioning with examples and life events, more than 10 names है classical conditioning के, वो कई competitive exam में पूछे जाते हैं, full theory of CC, classical condition की full theory मिलेगी, MCQ set एक के बाद एक आता रहेगा, criticism of classical conditioning, सबसे बड़ी बात कि ये with logical tricks, होंगे, क्योंकि Pablo's classical conditioning में conditioned stimulus, conditioned response, unconditioned stimulus, unconditioned response, and neutral stimulus, ये 5 term ऐसी हैं, जो बार बार तंग करती हैं, ऐसे logical tricks दूँगा, कि आपके mind को confusion नहीं होगी, और आप जल्दी से, जल्दी से उत्तर ढूंड लोगे, जैसे के पिछले videos में logical tricks use करके बताता आया हूँ, काफी deep study करके analyze करके ये video बनाता हूँ, तो मैं इच्छा रखता हूँ कि आप इस question का जवाब हर हालत में दो गए, ऐसे question की series लगातार चलती रहेगी, क्योंकि कि मैं regular feedback लेना चाहता हूँ, thank you, learn to actualize डॉक्टर तीरस से,